जैमाता दिमित्रो हमारे योट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से जो ये तांत्रिक लोग होते हैं जो ये बुरी प्रवर्ती के लोग होते हैं बुरी सोच वाले लोग होते हैं इनकी पूरी प्रक्रिया क्या होती है इनका पूरा प्रोसेस क्या होता है आज मैं वो आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से ये कौन सी शक्ति को सिद्ध करते हैं और कौन सी शक्तियों को आपके उपर छोड़ते हैं आपका नुकसान करने के लिए सबसे पहली चीज में आपको ये बता दू कि ऐसे लोगों के पास में कोई भी बड़ी सिद्धी नहीं होती है कोई भी बड़ी शक्ती नहीं होती है ये क्या करते हैं कि ये किसी ऐसे अच्छे अवसर का वेट करते हैं जैसे की होली का समय हो गया दिवाली का समय हो गया या फिर अमावस्या का समय हो गया या फिर कोई कोई ऐसी परिस्थिती का ये इंतिजार करते रहते हैं जिस समय पर किसी जवान वैक्ती की मृत्यू हुई ह और ये उसकी आत्मा को अपने वश में करने के लिए तत पर रहते हैं तैयार बैठे रहते हैं नहीं तो फिर ये दिवाली की रात में जा करके होली की रात में जा करके शमशान में जाते हैं वहाँ पर जा करके ये साधना करते हैं और साधना करके किसी भी भूत प्रेत डाकिन किसी जिन्न को खबीस को बेताल को या इस तरह की चीजों को यह लोग सिद्ध करते हैं ,ठीक है क्योंकि यह सारी चीजे एक दिन में सिद्ध होने वाली होती है , जधा से जहादा घ्यारा दिन या एक किस دिन ये चीजे सिद्ध हो जाती हैं अगर आप अच्छे मूरत पर अच्छे नक्षत्र में इनकी साधनाई करोगे रात्री काल में करोगे जैसे कि आप मवस्या की रात्री हो गई या होली की रात्री हो गई ग्रहन का समय हो गया दीपावली का समय हो गया ऐसी रात्री में एक दिन लोग होते हैं इनके पास कोई भी बड़ी सिद्धी नहीं होती क्योंकि बड़ी सिद्धी को सिद्ध करने में बड़ी शक्ती को साधरे में काफी समय लगता है वर्षों का समय लग जाता है महीनों का समय लग जाता है इनके पास इतना सामर्थे नहीं होता और नहीं इनके पा तो वो शक्ति इनका साथ छोड़ करके चली जाती है। माता महालक्ष्मी माता महासरस्वती तो जो बड़ी शक्तियां होती हैं वो कभी भी बुरा कार्रे नहीं करती है। अमफलाने देवता हैं वास्तों में ऐसा नहीं होता है क्योंकि जितनी भी बड़ी शक्ति हैं। कोई बी बड़ी शक्ति का बुरा करती ही नहीं सकता कि कोई सादक उनको सिद्ध कर ले और उन से बुरा कारे करवा ले उसकती तत्काल मना कर देगी और अगर कोई जबरजस्ती करता हैं नहीं आपको इसका नुकसान करना है आपको इसको मारना है आपको इसके मतलब इसके परिवार पर नुकसान करना है तो वो शक्ति मना कर देगी और अगर फिर भी वो नहीं मानते तो वो उसे सादक का साथ छोड़ करके शक्ति चली जाती है बलकि उस सादक का ही जीवन बरबा बुरा कौन करते हैं बुरा ये सभी लोग करते हैं बूत प्रेत चुडएल डाकिनी शाकिनी जिन खबीस बेताल ये सारी शक्तियां होती जिनको ये तांत्रिक लोग वश में करते हैं शमशान में जा करके इनको सिद्ध करते हैं और फिर इनको बुरा करने के लिए छोड़ते किसी भी वेक्ति के उपर और इन तांत्रिकों को क्या पता कौन बुरा जिन से इनकी दुश्मनी है उनके उपर तो यह सीधा सीधा छोड़ देते हैं नहीं तो जादतर यही देखा गया है कि जो आपके आपसे जलने वाले लोग आपसे चिड़ने वाले लोग आपसे इरशा क करने वाले लोग हैं वही लोग इनके पाश जाकर के आपके उपर तंत्र क्रिया करवाते हैं जादतर देखने में यही आता है कि आपके रिस्तेदार हो सकते हैं उसमें आपके जान पेचान वाले हो सकते हैं आपके आस्परोस वाले हो सकते हैं या कोई भी हो सकता है जो नकरात्मक्त शक्तिहीं जा नहीं भाट कारण की जा सकते हैं तो यही थी के जानकारी और इस इसी इन ई्रृ वश्म करेश and लोगा करतें conventional शम्शानों में लाखो करोडों भूत प्रेत वास करते हैं, कई सारे भूत प्रेतों को ये एक साथ बांद लेते हैं, कई सारे भूत प्रेतों को भोग दे करके एक साथ बुला लेते हैं, उनसे कारे करवाते हैं, उनको तरह तरह की जगा छोड़ देते हैं, कई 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 तरह के लोगों के उपर छोड़ देते हैं और उनसे ही बुरा कारे ये लोग करवाते हैं तो आशा करता हूं मित्रो जो जानकारी मैंने आपको दी अच्छी लगी होगी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए म